अमरपाटन के अलग-अलग थानो श्वेत्र में हुए हाथसे में एक बच्चे की मौत हो गई जब की करीब एक दर्जन से ज्यादा लोग खायल हो गए पुलिस ने सभी मामलों को संग्यान में लेकर नियमनोसार कारिवाही की है पहला मामला अमरपाटन के ग्राम गोपालपुरका है यहाँ बीहट नदी में नहा रहा आट साल का बच्चा गहरे पानी में डूब गया मासूम दोस्तों के साथ नहाने गया था तभी नदी के तेज बहाव में जाने से डूब गया जानकारी लगते ही परिजन मौके पर पहुंचे और बच्चे को नदी से निकाल कर सिविल अस्पताल ले गए जहां जांच करने के बाद डॉक्टरों ने उसे म्रत घोशित कर दिया पुलिस मामला दर्च कर जांच में जुट गई है बच्चे को परिजनों के द्वारा लाया गया बच्चा पानी में डूब गया था यहां अमरत वस्था में लाया गया पुलिस को सोचन विजवा के साव को मौर्चुरी में शिफ्ट करा दिया गया दूसरा मामला मेहर का है यहां मजदूरों से भरी एक ट्रेक्टर ट्रॉली अनियंतरित होकर पलट गई सभी मजदूर धान की फसल का रोपा लगानी के लिए जा रहे थे हाथसे के बात चीक पुकार मच गई इस घटना में करीब एक दरजन मजदूर घायल हो गए इसमें स करने पर पुलिस ने तीनों को गिरफतार कर नयायाले में पेश किया आज 78 में सुतंता दिवस का जो कारिकरम स्टेडियम में चलना था मरपार्टन में वहाँ पर एक ट्रैक्टर घुज गया जिसमें तीन बच्चे सवार थे उम्रे लगभग 24 से 26 साल थी और उनकी रफतार तेज थी जिसके वज़े से वो अन्बलेंस हो गया और पलट गया यद्यपी हमारे लिए अच्छी बात यह किसमें कोई जन्हानी नहीं हुई उनको ततकाल कस्टडी में लिया गया है और मैं स्वयम उस ट्रैक्टर को जब्त कर आया और उनको कस्टडी में ले पर उन पे लीगल कारिवाई ली जाएगी एक अन्य मामले में अमरपाटन थाना चेत्र में रिवा रोड पर इंडियन बैंक में देर राध इमर्जेंसी साइरन बजने से हड़कम कमच गया साइरन की आवाज सुनकर लोगों ने पुलिस को सूचना दी पुलिस ने मौके पर पहुचकर बैंक मेनेजर को बुलाया देर राध बैंक का ताला खुलवाया गया जाँच के बाद टेक्निकल फॉल्ट की जानकारी सामने आई निरक्षन के दोरान बैंक में गड़बड़ी नहीं मिलने पर बैंक मैनेजर और पुलिस ने राहत की सांस ली रबिन दरना टेगोर यूनिवर्सिटी भोपाल NIRF रैंक्ट फॉर 5 consecutive years आप देख रहे हैं डखल न्यूर